हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने Rekha Narayan women and baby care channel में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं महिलाओं में होने वाली एक आम समस्या वजाइनल discharge की, white discharge जिसको कहते हैं, सफ़ेद पानी, LEUKORREAVagina, कई नामों से जानते हैं हम लोग। इसके विषय में आज मैं आपको कुछ जो है घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इससे पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो बात करते हैं सफ़ेद पानी की, यानी कि white discharge की। नॉर्मल होना एक अलग बात है कि कई महिलाओं को अक्सर कमजोरी की वजह से या इन्फेक्शन की वजह से जब होता है discharge तो थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। यदि आपका discharge पीरियड्स के दो तीन दिन पहले शुरू होता है तो वो एक नॉर्मल है, उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। यदि वो स्मेल वाला हो रहा हो या आपका पूरे महीने चल रहा हो तो वो एक समस्या का विषय बन जाता है, क्योंकि वेजाइनल discharge से जो है कैंसर, इन्फेक्शन, कई चीज़ें जो हैं हमारी हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। जो एक रिसर्च आया है उसमें ये है कि अगर आपको कंटिन्यूअसली दुर्गंध युक्त, बहुत ज़्यादा तेज़ दुर्गंध जब आ रही हो और फिर आपको discharge हो रहा हो, तो वो बच्चेदानी के मुंह पर जो अक्सर हमारे को देखने को मिलता है, जो कैंसर की समस्या है वो भी आ जाती है। तो इस चीज़ से, इन सभी चीज़ों से बचने के लिए यदि हम कुछ घरेलू उपायों को अपनाएं, हालांकि इस पे मैं एक वीडियो पहले बना चुकी हूँ, उसमें थोड़े टिपिकल उपाय हैं, लेकिन जो बिल्कुल आपकी किचन से रिलेटेड हैं, जो ऐसे घरेलू उपाय हैं जिनको आप रोज़ कर सकते हैं, वो आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा पूरे वजाइनल discharge क्या होता है, कैसा होता है, वो आप सभी को पता है लगभग। उस चीज़ पर ज़्यादा टाइम ना लेते हुए मैं आपको सीधे-सीधे जो है homeremedies बता रही हूँ। जिन भी महिलाओं को white discharge हो रहा है और ये हमारे पुराने समय से चला हुआ आ रहा है, वही मैं नुस्खे आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। इसमें जो है सुबह खाली पेट लहसुन की एक से दो कली यदि आप खाते हैं, लेते हैं, तो जो आपका white discharge की समस्या है बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी, क्योंकि लहसुन में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और जो वजाइनल discharge जो आपका आता है और आपको बहुत दिक्कत देता है, कई बार कई बार आप बाहर कहीं गए हों, समस्या बढ़ जाती है, स्मेल आना शुरू हो जाती है और आपके कपड़े भी थोड़ा सा गंदे होने शुरू हो जाते हैं, तो उस चीज़ से बचने के लिए आप अपने घरेलू उपाय सबसे बेस्ट हैं और अपनाएं। बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तब आप डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए।
तब इसमें आपको लहसुन की एक से दो कली लेनी है सुबह खाली पेट, क्योंकि लहसुन में बहुत सारे गुण होते हैं एंटीबैक्टीरियल, वो आपकी इस समस्या का निदान बहुत इजीली कर सकते हैं। तो ये तो था हमारा पहला। अब हमारा दूसरा आता है कि यदि गुलाब की पत्तियों को आप पीस कर और सुबह और शाम पानी के साथ लेते हैं तो इसमें भी आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। ये नुस्खे आजमाए हुए हैं जो मैं आप सभी के साथ शेयर करने लगी। और इसको आप लेते हैं तो जो white discharge की समस्या है काफ़ी हद तक आपकी ठीक हो सकती है। अब बात करते हैं तीसरे उपाय की कि muli, cukandar और gajar तीनों को आप ले लीजिए और तीनों का रस निकाल कर अगर आप लेते हैं तो जो white discharge की आपकी समस्या है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। क्योंकि इस समय सर्दियां हैं और सीजन में तीनों ही हैं, तो आप इसको ज़रूर कीजिए। क्योंकि जब आप इस रस को पीते हैं, क्योंकि ये हमारे इनफर्टिलिटी की समस्या को भी जो cukandar है वो दूर करता है और जो हमारी गर्भाशय से संबंधित समस्याएं होती हैं उसमें कईयों में काम करता है। muli भी बहुत बढ़िया उपाय है। तो आप इन तीनों को यदि करते हैं, तीनों का जूस पीते हैं, तो ये आपको बहुत फ़ायदा देगा और आपको ये उपाय ज़रूर पसंद आए होंगे और आप इनको ज़रूर कीजिए जिनको भी समस्या है, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसे लगे। यदि आप मुझसे कुछ हेल्थ रिलेटेड चीज़ें जानना चाहते हैं या कुछ घरेलू उपाय जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी जो पिछली मैंने वीडियो डाली है white discharge की, उसका लिंक मैं आपको ज़रूर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी मुझे बताएं। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।